Hello everyone, I hope all are feeling well. जो भी जहाँ होंगे बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम लोग class 9th की Ishwaran जो चैप्टर 3 है, Iswaran the story teller, उसकी हिंदी समरी को देखेंगे। आखिर उस स्टोरी का क्या हिंदी माने निकलता है इस वीडियो में पूरी तरह से बताई जाएगी। अगर बात करें उसमें मेन कैरेक्टर की, तो उसमें Mahendra नाम का जो व्यक्ति है उसका मेन कैरेक्टर है। Mahendra की नौकरी, Mahendra एक कंपनी में कनिष्ठ सुपरवाइजर था। कंपनी सुपरवाइजरों को बिल्डिंग, स्थल, फैक्ट्री, पुल, बांध आदि किराए पर कार्य करने के लिए देती थी। Mahendra की नौकरी कार्यस्थल के क्रियाकलापों पर नज़र रखने की थी। उसे एक जगह से दूसरी जगह जाना होता था। वह कुंवारा था, वह अपने आप को सारे हालातों में डाल लेता था। Mahendra का आश्चर्यचकित करने वाला रसोईया ईश्वर ने, Mahendra का Ishwaran नाम का रसोईया था। Ishwaran के अंदर आश्चर्यचकित करने वाली योग्यता थी। वह सब्जियों और पकाने की वस्तुओं को ना जाने कहाँ से उपलब्ध कर लेता था। वो एक या अधिक अधिक घंटे में जादुई रूप से ताज़ा सब्जियों के साथ स्वादिष्ट व्यंजन प्रस्तुत कर देता था। Mahendra कुछ खाने के साथ साथ सुबह ही काम पर चला जाता था। Ishwaran का कार्य Mahendra के चले जाने के पश्चात Ishwaran छप्पर को संवारता था। वह कपड़े धोता, प्रार्थना करते हुए स्नान करता, दोपहर के खाने के पश्चात सुस्तान के लिए तमिल भाषा में एक सनसनीखेज पुस्तक पढ़ता। उसका कहानी कहने का अद्भुत तरीका था। उसकी कहानियों में सनसनीखेज पुस्तक का प्रभाव होता था। Ishwaran का कहानी कहने का तरीका Ishwaran का छोटी से छोटी घटना को वर्णन करने का अद्भुत तरीका था। वह रहस्य में कहानी को कहता और इसमें अद्भुत अंत डाल देता। यह इसलिए था कि वह बहुत कल्पनाशील था। Mahendra उसे बिना किसी आलोचना के सुनता। Ishwaran एक हाथी की कहानी कहता है। एक दिन Ishwaran ने एक हाथी की कहानी सुनाई। एक दिन एक हाथी इमारती लकड़ी के स्थान से बच निकला या उधर उधर घूमता रहा। इसने बेलें उखाड़ दी और टहनियाँ तोड़ दी। Ishwaran कहानी से इतना प्रभावित हो जाता है कि वो यहाँ वहाँ उछलने लग जाता है। हाथी व्यक्तियों में दहशत उत्पन्न कर देता है। हाथी कस्बे में पहुंच जाता है। इसने फलों की सारी दुकानों को तोड़ दिया। व्यक्ति उधर उधर दौड़े। विद्यार्थियों ने अपने क्लासरूम में छिपा लिया। गलियां खाली हो गई। उस समय Ishwaran छोटी कक्षा का विद्यार्थी था। उसने नहीं जाना कि उसे क्या हो गया था। उसे एक छड़ी ली और हाथी का पीछा करने लगे। Ishwaran द्वारा कहानी का अंत हाथी ने चिंगाड़ मारी और अपने पैर पटके। व्यक्ति पर जादू जैसा प्रभाव हो गया था। तब Ishwaran ने हाथी के अंगूठे के नाखून पर वार किया। यह सिर से पैर तक कांप कांप गया और नीचे गिर गया। जानवरों के डॉक्टर को बुलाया गया। दो दिन पश्चात हाथी को महावत द्वारा ले जाया गया। Ishwaran से पूछा गया क्या उसमें ऐसा कुछ किया, तो उसे बताया कि इसने ऐसे जापानी कला कराटे या जू जित्सु आदि द्वारा किया। Ishwaran की भूत की दूसरी कहानी। एक दिन Ishwaran ने Mahendra को उस जगह के बारे में कुछ बताया। वो फैक्ट्री का स्थान एक समय कब्रिस्तान था। उसके सामने एक रास्ते में बड़ी मानव खोपड़ी आई। This story belong to as a mysterious. ये जो कहानी है पूरी तरह से रहस्य के बारे में बताई जाती है। जो Mahendra नाम का व्यक्ति है वो एज ए स्टोरी सुनाता है। उसे डर नहीं लगा क्योंकि वो बहादुर था, परंतु एक महिला का भयानक भूत सामने आया। उसके बाल उलझे थे और चेहरा सूखा था। वो कुरूप थी। इसके हाथों में एक भ्रूण था।
Mahendra की प्रतिक्रिया ईश्वर को सुनकर Mahendra कांप गया। इसने Ishwaran को पागल कहा। इसने उसे बताया कि भूत नहीं होते, यह मन की उपज होते। उसने Ishwaran को अपनी डॉक्टरी जांच करवाने के लिए कहा। Mahendra फिर सोने चला गया। Mahendra पर प्रभाव। उस समय से Mahendra को हैरत रात बेचैनी होती रही। हर एक रात वह देखने के लिए कोई गति तो नहीं। अंधेरे में घूर कर देखता, पूर्ण चांदनी रातों को हमेशा आकाश की प्रशंसा करता, पसंद करता। परंतु Ishwaran की कहानी के पश्चात वह खिड़की से बाहर देखने से बचता। Mahendra एक भूत देखता। एक रात Mahendra को उसकी नींद में से एक करकराहट से जगा दिया। यह उसकी खिड़की के समीप थी। उसने स्वयं को बाहर देखने से रोका, परंतु रोने की आवाज़ ऊंची हो गई। उसने बाहर देखा, उसने एक अंधेरी कुंडली आकृति, उसने एक बंडल पकड़ रखा था। उसको पसीने आ गए और हाँफने लगा। बाद में उसने सोचा कि यह उसके अवचेतन मन की कोई चाल हो सकती है। Mahendra स्थान को छोड़ने का निर्णय करता है। अगली सुबह Mahendra दफ्तर जाने के लिए तैयार रहता। रात का भय कम हो गया, परंतु Ishwaran उसके पास आया। उसने उसे भूत के बारे में बताया। उसने Mahendra को बताया कि उसकी पिछली रात कराहट सुनी थी। उसे उसे Mahendra की भूत की देखते हुए Mahendra के शरीर में ठंडा करंट सा दौड़ गया। वो अगली सुबह दफ्तर गया। उसने अपने कागज प्रस्तुत कर दिए। उसने अगले दिन ही उसका भूता स्थान को छोड़ने का निश्चय किया। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी as a story? This story belongs to chapter 9 in CBSE as moments. और थोड़ी सी मिस्टीरियस स्टोरी है और इसका हमने हिंदी सारांश के बारे में बताया। आप कमेंट करके बताएंगे कैसा लगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।